Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज के दिन मैं आप लोगों के लिए स्टॉक लेके आया हूं टाटा स्टील। देखिए टाटा स्टील में आज के दिन तक भी जो आप लोगों को मैं लेवल्स बताते आ रहा हूं, टारगेट्स बताते आ रहा हूं, वो अचीव हो रहे हैं दोस्तों। आज के दिन पार्टी का मौका है, बस आप एक छोटी सी पार्टी आप कर लीजिए मेरे तरफ से भी। अगर आप पार्टी देना चाहते हैं तो मेरे मेल में मुझे एक छोटा सा पार्टी दे दीजिए, यानी इमोजीज पे उसके अंदर पार्टी के इमोजी आते हैं दोस्तों, वो वाले भिजा दिए बस। अगर आप इसके अंदर मेरे कहने पे एंट्री करके long term, short term, monthly, weekly targets के लिए मेरे कहने पे आप एंट्री करके आप एग्जिट कर रहे हो तो आज के दिन भी 370 के लेवल पे आप अच्छे से अच्छे प्रॉफिट में ही रहे होंगे दोस्तों। देखिए अब इसके अंदर एंट्री मत करिए, एंट्री मत करिए, इसके अंदर आपका होगा बस अब एग्जिट, वो भी अच्छे से अच्छे प्रॉफिट के साथ, वो भी आपके पोर्टफोलियो के अंदर और मेरे भी पोर्टफोलियो के अंदर दोस्तों। अब आप देख लीजिए इसके अंदर रिवर्सल बनने वाला है। अगर आप देखिए मुझे ऑब्जर्व करना चाहते हैं, मेरा चार्ट एनालिसिस ऑब्जर्व करना चाहते हैं, आप देख लीजिए आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ स्टॉक ये फिर से 350, 360 के लेवल तक नजदीक जाएगा ही जाएगा। उसके बाद फिर से 370 लेगा, 370 के बाद 390 लेगा, 390 के बाद हम लोगों को 410 लेवल्स पक्के हैं दोस्तों। इसके लिए स्टॉक को क्या होना चाहिए दोस्तों, स्टॉक को होना चाहिए रिवर्सल, आप कर लेना चाहिए स्टॉक के अंदर एग्जिट। देख लीजिए इसके अंदर आप कब से मेरे कहने पे आप होल्ड करके चल रहे हैं, आपका पेशेंस भी स्टॉक ने बहुत देखा है दोस्तों। आपका पेशेंस का फल आज आप लोगों को मिल गया होगा टाटा स्टील के अंदर। और देखिए इंट्राडे के अंदर जो मैं भी टिप्स देता हूं, चाहे वो कौन से भी स्टॉक के ऊपर हो, उसके इंट्राडे के अंदर देखिए दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस होते ही रहता है, हम लोगों को लेके चलना चाहिए दोस्तों। अब देखिए मेरे पिछले वीडियो के अंदर भी जो मैंने इसके अंदर डे ट्रेड करने के लिए टिप्स दिए थे, उसके दूसरे दिन बहुत सक्सेसफुली अचीव हो गए दोस्तों। अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो एक बार जाइए वो वीडियो देखिए, उसके ऊपर पेपर वर्क करिए, उसके दूसरे दिन वो वाले टारगेट्स अचीव हुए नहीं हुए आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों एक बात मुझे बता दीजिए कि आप स्टॉक के अंदर नुकसान क्यों होते हैं, कई के लिए होते हैं? आखिर स्टॉक के अंदर नुकसान होता है? नहीं दोस्तों, स्टॉक के अंदर नुकसान नहीं होता है, मैं दावे के साथ आप लोगों को बता सकता हूँ। कैसे, देख लीजिए, आपके पास सही चार्ट एनालिसिस है, सही आपके पास मैक्ड है, सही आर एस आई है, सही बुल एंड बेयर है, सही। देखिए दोस्तों मैक्ड के अंदर भी डाइवर्जन होता है, इसके अंदर बहुत चार्ट निकल के आते हैं। आप कौन सा भी आपके लिए पर्सनल चार्ट रख लीजिए, मेरे लिए मैं पर्सनल चार्ट रखता हूं दोस्तों, कैंडल चार्ट के साथ आर एस आई मेरे लिए सिंपल वे में अच्छा सा अच्छा प्रॉफिट कमा के देता है। देख लीजिए, आप कौन सा भी चार्ट लेके चलेंगे, कौन से भी लाइंस लेके चलेंगे, आप लोगों को तो पूरे के पूरे चार्ट्स, पूरे के पूरे इंडिकेटर्स एक ही बताते हैं जो उस स्टॉक पे होने वाला है। देखिए, फिर आप लोग उसके अंदर रिवर्सल कभी भी बाइंग कर रहे हैं तो स्टॉक रिवर्सल जा रहा है, सेल कर रहे हैं तो भी स्टॉक रिवर्सल जा रहा है। आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि इसके अंदर क्या करें। तो देखिए दोस्तों, जो मैं आप लोगों को चार्ट एनालिसिस सिखाता हूँ अपने वीडियो के अंदर, अगर आप पर्सनली भी सीखना चाहते हैं तो मुझे मेल कर सकते हैं। मेल मेरा आप, मे, मेल का लिंक आप लोगों को मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, कभी भी स्टॉक के अंदर पैनिक नहीं होना चाहिए दोस्तों। आप भी ऐसे दौर से गुजरे होंगे कि बस पैनिक में होके ही आप लोगों ने स्टॉक को सेल कर दिया होगा, क्योंकि दोस्तों इंट्राडे में आप बाइंग के साइड गए तो भी आप पैनिक मत होइए, क्योंकि कल के दिन उसको डिलीवरी में आप चेंज कर सकते हो। आज के दिन आपने मार्जिन या इंट्राडे एमआईएस में लिया है तो सेलिंग के तरफ गया तो ही आप लोगों को पैनिक होना चाहिए। सेलिंग के तरफ जब भी जाइए आप लोग की उसके अंदर आप लोगों को कॉन्फिडेंस है तो ही सेलिंग के अंदर आप कदम रखिए दोस्तों। देखिए, सेलिंग के अंदर रिवर्सल भी हो सकता है, रिवर्सल होने पर भी आप एवरेज कर सकते हैं। देखिए, अब इसके अंदर आप three sixty five, three sixty seven, three sixty eight, three seventy one पे भी सेलिंग किया है आपने। पाँच रुपये के हिसाब से भी आधा सा आधा क्वांटिटी इसके अंदर आप एवरेज करते हुए आएंगे तो भी आपका एवरेज बना होगा दोस्तों लेवल पे three seventy five, three seventy four. आज के दिन तो स्टॉक पूरा थ्री सेवेंटी थ्री के नीचे, three seventy three point seventy five level के नीचे रुका है। इसके दिन, आज के दिन भी आप लोगों को प्रॉफिट हुआ होगा। मैं इस स्टॉक के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, कौन से भी स्टॉक दोस्तों, अगर आप सौ रुपये के पास स्टॉक है ऊपर वो आज के दिन ट्रेड करेगा तो भी मैक्सिमम से मैक्सिमम सौ रुपये का स्टॉक चार से पाँच रुपये में ट्रेड करेगा। इसको हम लोग को दो रुपये के हिसाब से भी एवरेज करके प्रॉफिट कमा सकते हैं दोस्तों। स्टॉक के अंदर नुकसान नहीं होता है, नुकसान बस पैनिक होने से, अपना माइंड चेंज होना हो जाने से ही स्टॉक के अंदर नुकसान होता है दोस्तों। वो कैसे, वो आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा दोस्तों। आज आपको मैं पहले चार्ट एनालिसिस कैसे करते हैं वो आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को सिखा दूंगा दोस्तों। टारगेट्स तो इसके अंदर अचीव हो गए हैं, इसके लिए मैं इसके अंदर अगले बार के लिए टारगेट्स नहीं दे रहा हूं, क्योंकि जो इसके अंदर अप मूव देखने को मिला है हम लोगों को 340 के लेवल से लेके 370 के 380 के लेवल के नज़दीक भी जो मिला है दोस्तों, इसको आधा सा आधा रिकवरी करेगा। इसके लिए मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूँ आप लोगों को, इसके अंदर आपका बाइंग नहीं होगा। अगर आपका बाइंग होगा तो भी दोस्तों इसके अंदर 340 के नीचे ही बाइंग करिए। अगर इसके अंदर फिर से अच्छे लेवल बनने वाले हैं तो वो लेवल दोस्तों इसके अंदर 390 410 के बीच में ही बनेंगे। जब तक इसके अंदर आप एंट्री मत करिए, मत करिए, मत करिए। बस आज आप लोगों को इस वीडियो पे चार्ट एनालिसिस करके बताऊंगा कि इसके अंदर लेवल कैसे बनते हैं, टारगेट्स कैसे बनते हैं। देखिए, जब इसके अंदर आज के दिन भी आप ओवर बाइंग हो रहा था, मैंने आज के दिन दोस्तों ये गलती नहीं है दोस्तों मेरी, क्योंकि इसके अंदर जो भी लेवल्स बन रहे थे वो सेलिंग के बन रहे थे, आप इधर अप मूव पे देख सकते हैं। अगर आपने इसके अंदर फ्यूचर्स के अंदर सेलिंग का कॉल भी ले लिया हो तो आप लोगों को कल के दिन, परसों के दिन, आप पाँच छः दिन के अंदर भी अच्छा सा अच्छा इकट्ठा मुनाफा होगा। इंट्रा डे के अंदर ये आज के दिन लेवल नहीं लिया है, इसके अंदर भी मैंने ज़्यादातर एवरेज करने के लिए भी कहा था। और देखिए इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा था वो मूवमेंट सेलिंग का था, पर शाम होते होते वो मूवमेंट बना है। अब देखिए इसके अंदर कल ये हफ्ता या अगले हफ्ते के अंदर इसके अंदर आप लोगों को रिवर्सल देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ये मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ। चाहते हैं तो आप अभी भी टेस्ट कर सकते हैं मुझे, मैं आप लोगों को अभी भी बोल रहा हूँ ये 360 लेवल के नज़दीक जाएगा ही जाएगा। कल के दिन 360 लेवल नहीं गया, अगर 390 के पार होके 410 390 के बीच में ट्रेड कर रहे हैं तो जब आप लोगों को नए पोजीशंस, नए एंट्री एंड नए एग्जिट लेवल बताऊंगा दोस्तों। देखिए इसके अंदर ओवर बाइंग ही हो रहा था, उसके कारण तीन दिन में हम लोगों को अच्छा सा अच्छा लेवल देखने को मिला है। जो आज का लेवल है दोस्तों वो पूरा सडन लेवल है, आप लोगों को बता रहा हूँ मैं। अब देखिए इसके अंदर सेलिंग होने वाला है, पर देखिए जब मैं स्टॉक अप मूव पे था जब भी आप लोगों को मैंने इसके अंदर टारगेट्स दिए थे, वो टारगेट्स आज अचीव नहीं हुए दोस्तों। इसके लिए इंट्राडे के अंदर हम लोगों को छोटा सा नुकसान आया है, बस उससे ज़्यादा मैं इसके अंदर कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। उससे पहले आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर बहुत प्राइस के अंदर फ्लक्चुएशन है दोस्तों। ये प्राइस के फ्लक्चुएशन के हिसाब से भी ज़्यादातर लोग टारगेट नहीं पकड़ पा रहे हैं। अब देखिए टारगेट अब पकड़िए भी मत, क्योंकि इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है। अब मैक्ड भी देख लीजिए कितना इसके अंदर बाइंग का मूवमेंट पकड़ रहा था, शाम होते होते सेलिंग का मूवमेंट ही है, आगे चल के भी इसके अंदर सेलिंग ही होगा। अगर आप लिख के रखना चाहते हैं तो अभी भी लिख के रख लीजिए, मोहम्मद सोहेल ने बोला था कि इसके अंदर रिवर्सल आएगा। देखिए इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है, 360 के लेवल तक रिवर्सल आएगा, वरना ऊपर जाते हुए दिखा तो स्टॉक आप लोगों 390 410 के लेवल तक जाते दिखा तो मैं और एक वीडियो अपलोड करके वो लेवल के पास हम लोगों को रिवर्सल में ट्रेड करना चाहिए, एंट्री में ट्रेड करना चाहिए, वो आप लोगों को आगे चल के वीडियोस में बताते रहूँगा, अपडेट्स देता रहूँगा दोस्तों टाटा स्टील के ऊपर। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों स्टॉक मार्केट में इंट्राडे में प्रॉफिट एंड लॉस चलते ही रहता है, हम लोगों को वो लेके ही चलना चाहिए। दोस्तों ये जो भी टारगेट्स मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, बाइंग पोजीशन सेलिंग पोजीशन के टारगेट्स भी आप लोगों को दे रहा हूँ, स्टॉप लॉस भी दे रहा हूँ दोस्तों। कल के दिन आप इस टारगेट्स पे ट्रेड करना चाह रहे हैं, कल का पोजीशन कोई भी बने, सेलिंग बने बाइंग बने, आप टारगेट्स पे चलना चाह रहे हैं तो अभी आप स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। डायरेक्ट टारगेट्स पे आप चलना चाहते हैं तो ये वाले टारगेट्स मैं निकाला हूँ दोस्तों आप लोगों के लिए 30 जुलाई 2020 थर्सडे के लिए, यानी कल के लिए। अब देखिए, आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हो, आपको चार्ट एनालिसिस समझ में नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप इस मेरे डायरेक्ट लेवल पे आप ट्रेड मत करिए, क्योंकि आप लोगों को करना चाहिए पेपर वर्क। देखिए दोस्तों, पेपर वर्क के अंदर आप लोगों को जितना नॉलेज मिलेगा वो नॉलेज ही बहुत होगा दोस्तों चार्ट एनालिसिस में घुसने के लिए, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइस लेवल होते हैं वो भी चार्ट के अंदर ही होते हैं, इसके अंदर जो रिवर्सल होता है वो भी चार्ट के अंदर ही होता है। चार्ट के अंदर आने के बाद ही उसके दूसरे दिन एक हफ्ते में कैसे ट्रेड करें, कौन से लेवल पे ट्रेड करें, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। इसके लिए आप लोगों को बोल रहा हूँ अभी स्टे रहिए, एग्जिट कर लीजिए इसके इस स्टॉक के अंदर। अभी के लिए तो एग्जिट है, क्योंकि मैंने इसके अंदर जो जो भी लेवल्स, जो जो भी टारगेट्स बताए थे पूरे अचीव हो चुके हैं। अगर आप इसके अंदर पेपर वर्क करना चाहते हो पेपर वर्क करिए दोस्तों, पक्का पेपर वर्क करके देख लीजिए कि कल के दिन इसके अंदर स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, टारगेट हिट हो रहे हैं तो कितना कम आप लोगों को प्रॉफिट हो रहा है, आप लोगों को समझ में आ जाएगा दोस्तों। इजी वे में आप टारगेट लेके चलिए, पैनिक मत होइए। पैनिक होने से ही स्टॉक मार्केट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादातर लोग नुकसान होते हैं दोस्तों।